Hello friend, welcome to the channel Solution. क्या आप जानते हैं कि आपके अपने चैनल Solution Pharmacy ने बहुत पहले से ही आपके लिए हर एक वो चीज़ प्रोवाइड करके रखी है जो आपको ज़रूरत पड़ती थी, ज़रूरत पड़ रही है और फ्यूचर में कभी ज़रूरत पड़ेगी। आज से लगभग डेढ़ साल दो साल पहले हमने ही online MCQ test series आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अपलोड किया था। तब आप में से बहुत से लोगों ने नॉन सीरियसनेस नेचर की वजह से इस पर ध्यान नहीं दिया और ना ही आपने MCQs की तैयारी करी। और जब आज के इस पेंडेमिक सिचुएशन में आपके ऊपर नोटिफिकेशन आया है कि आपका एग्जाम MCQs पैटर्न में होगा, तो आप सब हड़बड़ा करके यहाँ वहाँ भाग रहे हैं और नर्वस भी हो रहे हैं, टेंशन में भी आ रहे हैं। जबकि ये चीज़ें हमने बहुत पहले ही अपलोड कर दी थी, आपको जानकारी नहीं थी, या ज़्यादा अच्छा होगा ये बोलना कि आप जानकारी लेना नहीं चाहते थे। I am sorry, मैं आपको आज डांट रहा हूं क्योंकि एज ए टीचर आप डांट खाने के लायक ही हैं अगर आपने इससे पहले इसे नहीं देखा है, क्योंकि हमने ऑनलाइन ऑफलाइन हर तरीके से आपके लिए multiple choice question, short answer type question, long answer type question, free online MCQ test series upload किए हुए हैं। जिस Online Test सीरीज को अटेंड करने के लिए आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट में काफ़ी सारे पैसे इन्वेस्ट करते हैं, उस MCQs को हम आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट लाते हैं। आप इसी वीडियो पे देखिए, आपको सीरियल नंबर एक से लेकर के सीरियल नंबर सौ तक online MCQs टेस्ट सीरीज दिख रही है Chemotherapy की। इसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट में अटेंड कर सकते हैं, आपको एक सिंगल पैसे देने की जरूरत नहीं है। हाँ, हमने मेंबरशिप स्टार्ट करी जरूर है, लेकिन उसके पीछे का ऑब्जेक्टिव पैसा कमाना नहीं है, बल्कि उस पैसे का यूज आपको वापस बुक गिव अवे के फॉर्म में देना है। चलिए उसकी बात कभी और करेंगे, आज हम बात कर लेते हैं ऑनलाइन MCQs के बारे में। आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जब जाएंगे तो आपको एक PDF का लिंक मिलेगा। उस PDF को लिंक क्लिक करेंगे तो आप जो अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं बिल्कुल वैसा ही PDF खुलेगा और हर एक PDF के पास एक टॉपिक का नाम लिखा हुआ है, उसके पार्ट लगे हुए हैं और वहां पे उसका डायरेक्ट लिंक दिया हुआ है। सो इस तरह से आप खोलेंगे तो देखिए यह है online test series B pharmacy six semester pharmacology three का, और यहाँ पे हम देख सकते हैं टॉपिक्स का नाम। पहला टॉपिक है आपका एंथेलमेंटिक और इसमें आपको मिलेगा एंथेलमेंटिक का इंट्रोडक्शन। अगर आप ये पार्ट अटेंड करना चाहते हैं एंथेलमेंटिक से रिलेटेड तो इसके सामने ये एक लिंक दिया हुआ है, इस पर क्लिक करिए, Online Test सीरीज ऑटोमेटिकली खुल जाएगा, अपना रिस्पॉन्स अपना स्कोर तुरंत देख सकते हैं। अगर आप एंथेलमेंटिक के अंदर मेबेंडाजोल के ऊपर स्टडी करना चाहते हैं तो आप इसके लिंक को क्लिक करिए। वैसे ही एंथेलमेंटिक के अंदर एल्बेंडाजोल का, पैरेंटल पैमोएट का, डाई एसाइल कार्बामाजीन का ये लिंक दिया हुआ है। और अगर आप सीधे सीधे हर एक पार्ट को अटेंड करना चाहते हैं, सिंगल सिंगल आप अटेंड करना नहीं चाहते हैं, आप पूरे एंथेलमेंटिक टॉपिक को अटेंड करना चाहते हैं तो उसका एक डायरेक्ट लिंक मिलेगा, आपको पूरे पार्ट्स के MCQs मिलेंगे free of cost, not a single पैसे आपको देने पड़ेंगे, कोई हिडन टर्म्स एंड कंडीशन नहीं है, डायरेक्ट फ्री मतलब फ्री। उसके बाद अगला देखिए anti malarial drug. Anti malarial drug के अंदर बहुत सारे पार्ट्स हैं, जैसे पहला पार्ट आपका इंट्रोडक्शन है, इसका क्वेश्चन अटेंड करना है। दूसरे पार्ट में आप लाइफ साइकिल को, क्लासिफिकेशन को समझना चाहते हैं, ये पार्ट अटेंड करिए। तीसरे में मेथड ऑफ ट्रीटमेंट जो अवेलेबल है वो अटेंड करिए। Clinical and radical cure of malaria, इसके ऊपर जी पैट में कई बार क्वेश्चन आ चुका है।
ड्रग इंस्पेक्टर में भी क्वेश्चन आया है, मैंने खुद इसमें पार्टिसिपेट किया था। क्लोरोक्विन का मैकेनिज्म ऑप्शन जानना चाहते हैं, क्विनिन का मैकेनिज्म ऑप्शन जानना चाहते हैं, तो हर एक टॉपिक के सामने उसका रेस्पेक्टिव वीडियो दिया हुआ है। उसके बाद आगे जाके देखिए एंटीमलेरियल ड्रग में आपका प्राइमाक्विन का है यहाँ पे ऑनलाइन MCQs. एंटीमलेरियल ड्रग के अंदर आपका पैरामेथामीन का मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। और फाइनली अगर आप सारे पार्ट देखना चाहते हैं तो भी आप इसी की तरह से डायरेक्ट लिंक को क्लिक कर सकते हैं। इस तरीके से आप एंटी माइक्रोबियल में काफ़ी सारे टॉपिक्स का MCQs फ्री ऑफ कॉस्ट पाएंगे। एंटी मलेरियल के बाद हमारा है एंटी एमीबिक ड्रग, इसका भी ऑल पार्ट्स का डायरेक्ट लिंक दिया हुआ, अगर सिंगल पार्ट अटेंड नहीं करना। यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है, इसके पूरे पार्ट्स के पार्ट्स के नाम दिए हैं, उनके रेस्पेक्टिव MCQs दिए हैं। और अगर आप इसके पूरे क्वेश्चन अटेंड करना चाहते हैं तो ये लिंक आसानी से क्लियर कर सकते हैं क्लिक करने के बाद। उसी तरह से एसटीडी का पूरा पार्ट्स यहाँ पे दिया हुआ है। कुल मिलाकर के आपको ऐसे बहुत सारे क्वेश्चन मिलेंगे इंक्लूडिंग एसटीडी। उसके बाद अगला जो टॉपिक हमारा वो है एंटी कैंसर ड्रग, बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक होता है एंटी कैंसर ड्रग किसी भी स्टूडेंट्स के लिए, किसी भी एग्जाम के पैटर्न को फॉलो करने पे। और यहाँ पे भी आप उसका पूरा जो पार्ट है वो देख सकते हैं। उसके बाद इम्यूनोलॉजी का कंप्लीट पार्ट आपको मिलेगा, टॉक्सिकोलॉजी का कंप्लीट पार्ट मिलेगा, इवन उसके बाद आपका जो एक क्रोनोफार्माकोलॉजी है उसकी पूरी पार्ट्स मिलेगी। इम्यूनोलॉजी के ऊपर कई सारे पार्ट हैं। इसके बाद हम देखेंगे एंटीवायरल ड्रग का, एंटीवायरल ड्रग के पूरे पार्ट्स मिलेंगे आपको। यहाँ पे देखिए एंटीवायरल ड्रग पार्ट 12 यहाँ तक के प्रिपेयर हो चुके थे, तो यहाँ पे पूरे क्वेश्चंस के आपको MCQs मिलेंगे। मैं आपको एक बार फिर से कहना चाहता हूं, जब आग लगती है तब कुआं नहीं खोदा करते हैं। स्टूडेंट वो होता है जो इनिशियली स्टार्टिंग से अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं। आपके पास बहुत सारे टाइम बचे हुए हैं, आपके पास बहुत सारा डाटा बचा हुआ है, आप इधर उधर की वीडियोस देख करके अपने टाइम को वेस्ट ना करें। आप किसी भी चैनल से, हमारे चैनल में कोई जरूरी नहीं है, ऐसे बहुत सारे अच्छे चैनल अवेलेबल हैं यूट्यूब में फार्माकोलॉजी, Pharmacy, डिफरेंट सब्जेक्ट्स के, उन पे जाइए और अपने स्टडी मटेरियल को ध्यान से देखिए क्या क्या अवेलेबल है। केवल सुपरफिशियली देख लेने से आप कभी भला नहीं होगा। एक बार चैनल पे जाइए, चैनल की प्लेलिस्ट देखिए, आपके लिए हर एक वो चीज़ पड़ी है फ्री ऑफ कॉस्ट में। तो चॉइस आपके ऊपर है कि आप 40,000, 50,000, 20,000 अलग अलग सेमेस्टर फीस दे दें, कोचिंग की फीस दे दें 10-20,000, या फिर हमारे चैनल पे बहुत सारी जो चीज़ें फ्री ऑफ कॉस्ट हैं उनको यूज़ करें, या मेंबरशिप ज्वाइन करके 89 रुपीज़ कंट्रीब्यूट करें, ताकि ये कंट्रीब्यूशन आप ही के काम किसी और समय आ सके। Choice is yours. Free of cost में आपको मोर देन 1500 वीडियोस मिलेंगे, सो मेनी Notes मिलेंगे, and each and every notes are made by Solution Pharmacy. हर एक चीज बहुत ध्यान से, बहुत सोच समझ करके बनाई गई है और जो आपके MCQ पैटर्न को फॉलो करेगी। So wish you all the best. उम्मीद करता हूं कि अब आप अपनी नींद से जागेंगे और हड़बड़ी में कोई काम करने से पहले एक बार शांति से बैठिए, सोचिए और सिस्टमिक प्लान बना करके काम करें। हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, अभी भी समय है, आप इनको भी अटेंड कर लेंगे तो आपके कॉन्सेप्ट मोर देन 70-80% क्लियर हो जाएगा रिगार्डिंग MCQs पैटर्न के हिसाब से। सो चलिए अटेंड करते हैं अगर आपकी इच्छा हो तो, नहीं तो हैव अ गुड नाइट।